सपा सांसद आजम खां के करीबी ठेकेदार की कुर्की। वहीं जनपद रामपुर के डोंगरपुर प्रकरण में फरार चल रहे सपा सांसद आजम खां के करीबी ठेकेदार बरकत अली के घर की पुलिस ने कुर्की कर ली। वे बरेली जनपद के मीरगंज थाने के बैरियर चौकी वन के सामने नगरिया परिषद रोड का निवासी है। गंज थाना प्रभारी रामवीर यादव ने बताया कि पिछले साल जुलाई माह में डोंगरपुर में उसके खिलाफ मकान तोड़ने और लूटपाट करने के 11 मुकदमे दर्ज हुए थे, लेकिन वे किसी भी मामले में कोर्ट में हाजिर नहीं हुआ है। अब मुकदमों में अदालत ने उसके कुर्की वारंट जारी कर दिए हैं। इस पर पुलिस उसके घर नगरिया परिषद पहुँची और सारा सामान कुर्क कर लिया। वहीं पुलिस सारा सामान लेकर रामपुर लौट आई। सामान को गंज थाने में रखा गया है। डोंगरपुर में सपा शासन काल में आवास बनाए गए थे। बरकत अली ने ही ठेकेदारी की थी। रेलवे के निजीकरण के विरोध में निकाली बाइक रैली। वहीं जनपद रामपुर में नॉर्दर्न रेलवे मेंस यूनियन के बैनर तले रेलकर्मियों ने रेलवे का निजीकरण किए जाने के विरोध में बाइक रैली निकाली। इस दौरान वे बाइकें लेकर रेलवे की कॉलोनियों में गए और कर्मचारियों को निजीकरण से होने वाले नुकसानों से अवगत कराया। इस दौरान उन्होंने नारेबाजी कर विरोध भी प्रदर्शन किया। वहीं शाखा सचिव वीरेंद्र भंडारी ने कहा कि रेलवे का निजीकरण करके सरकार गलत निर्णय कर रही है। डीए फ्रीज करने का आदेश भी गलत है, इसको भी रद्द कर अविलंब उन्हें इसका भुगतान किया जाए। इसके अलावा तीस साल की सेवा और 50 से 55 वर्ष की उम्र से सेवानिवृत्त की योजना को समाप्त किया जाए। एनपीएस योजना को समाप्त करने और पुरानी पेंशन योजना को लागू करने की मांग भी उन्होंने उठाई। साथ ही 50 प्रतिशत पदों को सरेंडर करने की योजना को समाप्त किए जाने की मांग भी रखी। कहा कि इन सभी मुद्दों पर कर्मचारियों को जागरूक किया जाएगा और जन जागरण अभियान चलाया जाएगा। पुलिस अधीक्षक के आदेशानुसार जनपद में मुख्य मुख्य स्थानों एवं बैंकों के आसपास की गई संदिग्ध व्यक्तियों व वाहनों की सघन चेकिंग। वहीं जनपद रामपुर में पुलिस अधीक्षक शगुन गौतम के आदेशानुसार समस्त थाना प्रभारियों द्वारा बैंकों के आसपास एवं मुख्य मुख्य स्थानों पर बैरियर लगाकर संदिग्ध व्यक्तियों एवं दो पहिया व चार पहिया वाहनों के सघन चेकिंग की गई। यातायात के नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों से जुर्माना वसूला गया। साथ ही कोविड 19 के संक्रमण को देखते हुए मास्क न लगाने वालों पर भी जुर्माना किया गया। साथ ही लोगों को यातायात के नियमों व मास्क लगाने एवं सोशल डिस्टेंस का पालन करने हेतु कहा गया। भारतीय किसान यूनियन के जिला अध्यक्ष ने कहा, मिलों के दबाव में काम कर रहे गन्ना कर्मचारी। वहीं जनपद रामपुर के भारतीय किसान यूनियन के जिला अध्यक्ष हसीब अहमद ने कहा कि गन्ना विभाग के कर्मचारी मिलों के दबाव में काम कर रहे हैं। किसानों की समस्या का कोई समाधान नहीं हो पा रहा है। वे कार्यालय पर हुई किसानों की पंचायत में बोल रहे थे।
साथ ही उन्होंने कहा कि ज़िले के गन्ना मिलें किसानों का लगभग अठासी करोड़ रुपया दबाए बैठी हैं, जिसकी कोई सुनवाई नहीं है। सर्वाधिक बकाया राणा शुगर मिल करीमगंज और त्रिवेणी शुगर मिल मिलक नारायणपुर पर है। गन्ना विभाग के कर्मचारी भी किसानों की इस बकाया को लेकर कोई संज्ञान नहीं ले रहे हैं। जिला गन्ना अधिकारी समेत समस्त कर्मचारी मिल अधिकारियों के दबाव में किसानों की आवाज़ को दबाने में लगे हुए हैं। किसानों की समस्या की सुनवाई के स्थान पर उनके साथ अभद्र व्यवहार किया जा रहा है। न तो किसान के अनुसार उनके क्रय केंद्र बदले जा रहे हैं और न ही उनके भुगतान के लिए कोई कदम उठाया जा रहा है। वहीं किसान क्रय केंद्र बदलवाना चाहते हैं, लेकिन किसानों पर जबरन पुरानी मिलों के क्रय केंद्रों पर गन्ना देने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। वहीं किसान अपनी गन्ना बकाया भुगतान को लेकर समय समय पर आवाज़ उठाते रहते हैं, लेकिन कोई उनकी समस्या को नहीं सुनता। साथ ही उन्होंने कहा कि गन्ना विभाग के कर्मचारियों को अब किसानों की आवाज़ को सुनना ही पड़ेगा, अन्यथा बड़ा आंदोलन किया जाएगा।
पैंतीस लावारिस शवों की अस्थियों को बृजघाट की गंगा में किया विसर्जित। वहीं जनपद रामपुर में शमशान भूमि समिति द्वारा पितृ अमावस्या पर लावारिस शवों की अस्थियों के कलश को बृजघाट ले जाया गया। वहीं अध्यक्ष प्रमोद कुमार भटनागर ने बताया कि समिति के पदाधिकारी हर साल पितृ अमावस्या के दिन लावारिस शवों के अंतिम संस्कार के बाद एकत्र की गई अस्थियों को विसर्जन के लिए बृजघाट ले जाते हैं। वहां पर विधि विधान से पूजा कर उनकी आत्मा को शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। इसी क्रम में इस बार पैंतीस शवों को एकत्र हुई अस्थियों को विसर्जन के लिए बृजघाट ले जाया गया। विधि विधान से अस्थियों को गंगा में प्रवाहित कर लावारिस व्यक्तियों की आत्मा की शांति के लिए सभी पदाधिकारी एवं सदस्यों ने दो मिनट का मौन रखा। इसके बाद गरीबों को भोजन कराया गया।